फ्रेंड्स, आज मैं मिट्टी की एक नई क्वालिटी लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, आपने एक चीज़ देखा कि कैसे इतनी मोटी लकड़ी मेरे एक ही हाथ से टूटे जा रही है। जी हाँ, ये वो लकड़ी है जिसे मैंने पिछले बार पत्तों और टहनियों सहित मिट्टी के नीचे दबाया हुआ था, जो आज की डेट में बहुत ज़्यादा डिकम्पोज हो चुकी है। साथियों, अब ये वो चीज़ है जिसके कारण मेरी मिट्टी की क्वालिटी बहुत ही स्पेशल बनने वाली है। ये ना तो किचन वेस्ट है और न ही मैंने इसमें ज़रा सा भी गोबर वगैरह की खाद मिलाया हुआ है। फ्रेंड्स, ये पत्ते की खाद है। शायद आप लोग को लग रहा होगा कि ये कैसा दिखाई दे रहा है, परंतु इसकी रंगत से ही समझिए और इसमें मौजूद मॉइस्चर से ही समझिए कि कितना स्पेशल चीज़ है ये हमारे पौधों के लिए। और इसे बनाना इतना आसान है कि आपको बनाना ही नहीं पड़ेगा, ये अपने आप बन जाता है। ठीक एक महीने पहले मैं इसे इस तरह से बोरी में भर कर रखी थी और बोरी का मुंह बंद भी नहीं की थी, मैं उसको ऐसे ही खुला छोड़ कर रखी थी और बरसात में ही रख दी थी बाहर। अभी एक महीने पहले ही मैंने जितने भी खरपतवार निकाले थे और जितने भी पत्तियाँ, घास फूस, ये सारी चीज़ें मैं बोरी में भर भर के इकट्ठा कर ली थी। इस तरह से मेरे पास ये चावल की जो बोरी होती है उसमें तीन बोरी इकट्ठा हो गई थी और एक महीने में ही देखिए कितनी बेहतरीन खाद बनकर तैयार हो गई है। इसे मैं बिना हाथ लगाए अपनी मिट्टी गुड़ाई करने वाली खुरपी से ही अलग-अलग करके पूरे इसमें बिछा दे रही हूँ। बहुत आसानी से बिछ जा रहा है ये। केवल मिट्टी के ऊपर समान रूप से फैला रही हूँ। अभी मैं इसे मिट्टी के अंदर नहीं मिलाऊंगी, बल्कि इसके ऊपर मिट्टी के लेयर डालूंगी। सबसे बड़ी बात, इस पत्ते की खाद में कोई स्मेल भी नहीं है। साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल इजीगार्डेनिंग में। ये ग्रो बैग्स, ये मिट्टी मैं अपने सितंबर माह के पौधों के लिए तैयार कर रही हूँ। यहाँ मैं सूखे खरपतवार और जितने भी कचरे थे पत्तियों वाले, वो सब मैं इकट्ठा करके रखी थी, जिसको मैं अपने ग्रो बैग्स में भर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे टेरिस गार्डन को देख रहे होंगे तो मेरे सारे पौधे जो है बहुत ही ज़्यादा फलते फूलते हैं। तो ये इसका राज जो है, ये जिस तरह से मैं मिट्टी तैयार करती हूँ यही उसका राज है। और मौसम के हिसाब से मैं मिट्टियों में थोड़ा चेंजेस भी लाती हूँ। जैसे कि आपने अभी देखा, मैं जो क्यारी तैयार की उसमें पूरा मॉइस्चर वाला पत्तों का खाद डाली हूँ।
इस ग्रो बैग में भी मिट्टी भरने के बाद जिस समय मैं पौधे लगाऊँगी या जिस समय मैं बीज लगाऊँगी, उस समय मैं मिट्टी में एक्स्ट्रा ऊपर से नीम खली, सरसों खली, उसके साथ में थोड़ा गोबर की खाद भी मिलाऊँगी, क्योंकि अभी अब क्या है, ठंड का मौसम आने वाला है। इस समय हम थोड़ा गर्म वाला भी खाद डालेंगे तो चलेगा। ये मेरे गमलों की पुरानी मिट्टियाँ ही हैं, जिसे मैं एक दिन के लिए पलट कर रख दी थी और मौसम भी बहुत बढ़िया था। आधा छाँव और आधा धूप जैसा माहौल था, जिससे मेरी मिट्टी को अच्छे से हवा भी लग गई। यहाँ पर मैं एक गमला और ऐसे तीन छोटे ग्रो बैग्स की मिट्टी खाली की थी, जो कि इस तरह से मैं इसमें सूखे कचरे डालकर जब मैं भर रही हूँ तो मेरे आठ ग्रो बैग्स तैयार हुए। सात ग्रो बैग्स हैं और एक मिट्टी वाला गमला है। ऐसे मिट्टी भरने से हमारे ग्रो बैग्स की संख्या भी बढ़ जाती है और साथ में हमारे ग्रो बैग्स हल्के भी हो जाते हैं। ये तो अच्छा ही हुआ कि मैं एक ही दिन में ये सारे काम निपटा ली, क्योंकि उस दिन के बाद से जो बारिश चालू हुई है, हमारे यहाँ कंटिन्यू बारिश हो रही है अभी भी। वरना ये जो सूखी मिट्टी मैं इतनी आसानी से भर रही हूँ, बारिश में अगर मिट्टी भीग जाती तो मेरा काम ही बंद हो जाता। फ्रेंड्स, ऐसे ही मौसम को ध्यान में रखकर हमें हर मौके का पूरा फ़ायदा उठा लेना चाहिए। और अभी जो मैं ये ग्रो बैग्स तैयार कर रही हूँ, क्यारी जो तैयार कर रही हूँ, इसके अलावा मैं साइड में अलग से जो कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनका पौध तैयार करना होता है, उन पौध को भी अलग से तैयार कर रही हूँ। क्योंकि जब तक कि मेरा पौधा तैयार हो जाएगा, पौधा रोपण वाला, तब तक कि मेरे इधर पे ग्रो बैग्स और क्यारी है, उसकी मिट्टी बहुत अच्छे से तैयार हो जाएँगे। यह देखिए, मैं अपने बैगन के पौधों की कटिंग कर कर के इसके अंदर भर के रखी थी, जो पूरी तरह से डिकम्पोज हो चुके हैं, बहुत अच्छे से खाद बनकर तैयार हो चुके हैं। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं हम सितंबर के महीने में कौन-कौन सी सब्जियाँ लगा सकते हैं। फूल गोभी, पत्ता गोभी और नवल गोल जिसे गांठ गोभी कहते हैं, ये तीनों वैरायटी लगेगी गोभी की। ये बीज देख रहे हैं, सरसों के दाने जैसे दिख रहे हैं। इस समय करेला भी लगा सकते हैं। ये बीज मेरा बड़े करेले का है। मेरी कुंदरू की अभी फ्रूटिंग चालू है, अगर आपको मिले तो आप ये भी लगा लीजिए। इस समय आप कुमड़ा भी लगा सकते हैं। यह कुमड़े का फ्लावर देखिए। और मेरा तो जुलाई के महीने का लगा हुआ है, इसलिए अभी अब फ्रूटिंग भी स्टार्ट होने वाली है। यह देखिए इसका फ्रूट्स, इस सीज़न का पहला फल है ये। और ये वाला मेरा पिछले साल फला था।
गलके का पौधा है जिसे स्पॉन्ज ग्राउट कहते हैं। मतलब जून जुलाई में लगने वाली सारी सब्जियां अभी आप सितंबर में दोबारा से लगा सकते हैं। ये राइट ग्राउंड आप लगा सकते हैं। मेरे पास तो अभी ये सब है ही, जो नहीं है वही लगाऊंगी। यह समय ब्रिंजाल के पौधे के लिए बहुत उपयुक्त है। अभी से बैगन का पौधा लगाएंगे तो बैगन का पौधा तैयार होने में थोड़ा टाइम लगेगा, पर अगर आप अच्छी मिट्टी रखेंगे तो लगातार फ्रूटिंग करेगा। जैसे मेरा ब्रिंजाल का पौधा तो लगातार फलते ही रहता है। कंटिन्यू मैं इसकी हार्वेस्टिंग करते रहती हूँ। मेरा एक ब्रिंजाल तोड़ती हूँ, उसके पहले ही दूसरा छोटा ब्रिंजाल आ चुका रहता है। सितंबर के महीने में आप भिंडी भी लगा सकते हैं। मैं बीज बनने के लिए छोड़ दी थी। फ्रेंड्स, यह मटर भी मेरे टेरिस गार्डन का ही है, ख़रीदा हुआ नहीं है, पिछले बार का है। तो आप चाहें तो मटर भी इस समय लगा सकते हैं। पालक, धनिया, टमाटर, ये सब के लिए यह समय बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त समय है, आप इसे ज़रूर लगाएं। मिर्च भी लगा सकते हैं, बरबट्टी भी दोबारा से लगा सकते हैं। ठंड के सीज़न की मूली अच्छी मीठी निकलती है, इस समय आप मूली भी लगा सकते हैं। और जुकनी के लिए भी अभी सही समय है। मेरा जुकनी का पौधा लगातार तेज बारिश के कारण गल गया, केवल एक ही बचा हुआ है, उसकी भी हालत नाजुक है। आप सबकी भी सब्जियां खूब फूले फले, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हैप्पी GARDENING। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.